हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सब? मैं हूं पुष्पा और आप देख रहे हैं PK स्वादिष्ट व्यंजन एंड Vlogs। तो चलिए आज हम बनाने जा रहे हैं साबूदाना और मखाना का बहुत ही यूनिक रेसिपी। तो देखिए यहाँ पर हम ले लिए हैं साबूदाना 100 ग्राम जितना है, अच्छे से इसे वॉश कर कर और भिगो कर रख दिए थे। अब पानी को निथार लिए हैं। और देखिए भिगोने के बाद साबूदाना है ना जो थोड़ा सा बड़ा हो जाता है और ज़्यादा हो जाता है। अब देखिए यहाँ पर हम मखाना ले लिए हैं। देखिए हम इसे क्या करेंगे, ड्राई रोस्ट करेंगे मखाने को। तो यहाँ पर कढ़ाई गरम हो चुका है और इसमें हम क्या करेंगे कि ड्राई रोस्ट कर लेंगे। कोई ऑयल वगैरह डाल करके रोस्ट में नहीं करना है, ड्राई रोस्ट करेंगे ताकि इसका मॉइस्चर निकल जाए और बहुत ही खिला खिला हमारा जो रेसिपी बने वो तैयार हो। देखिए इसका कलर थोड़ा सा चेंज होने लगा है, हल्का ब्राउन जैसा दिखने लगा है। अब ये लगभग हो गया है। इसे हम क्या करेंगे, गैस को बंद करके प्लेट में इसे हम ट्रांसफ़र कर लेंगे। देखिए कढ़ाई गरम है तो हम इसी कढ़ाई में बना लेते हैं। देखिए इसी में हम दूध को ले लिए हैं, 1 लीटर है, फुल फैट का दूध है। और एक बॉयल होने तक हम वेट करेंगे। देखिए खौल आ गया है दूध में। अब हम जो भिगोकर साबूदाना रखे थे उसमें ऐड कर लेंगे और चला लेंगे। चलाते रहना है ताकि चिपके ना। देखिए बहुत ही खिला खिला हमारा रेसिपी बनेगा। तो आप इसे फास्ट हैं तो बनाकर भी खा सकते हैं, ऐसे भी ब्रेकफास्ट में भी बनाइए। बहुत ही हेल्दी रेसिपी है और बच्चे बूढ़े सभी को ये पसंद आएगा और बहुत ही बेनिफिट होता है। देखिए मखाने को हम ऐड कर लेंगे जो रोस्ट करके रखे थे और गैस को थोड़ा लो कर लेंगे और चला लेंगे। मीडियम टू लो पे ही हमें पकाना है और चलाते रहना है ताकि तले में चिपके ना। देखिए अब थोड़ी सी खड़ी इलायची डाल लेंगे ताकि इसका थोड़ा सा टेस्ट अच्छा आ जाए। देखिए इसे चलाते रहना है। बच्चे को टिफ़िन में भी इसे दे सकते हैं, बहुत ही हेल्दी रखता है और बहुत ही आसान तरीके से मात्र पाँच से सात मिनट में बन जाता है। धीरे धीरे हमें चलाते रहना है और देखिए ये पक रहा है। अब हम इस स्टेज में एक से दो पिंच इतना हल्दी ऐड किए हैं ताकि इसका कलर थोड़ा सा चेंज हो जाए और देखने में बहुत ही अच्छा लगे। आप इसी स्टेज में यहाँ पे केसर भी ऐड कर सकते हैं, बट हम यहाँ पे हल्दी ऐड किए हैं। और भी हल्दी डालने से और भी ये हेल्दी हो जाता है क्योंकि इसमें एंटीबायोटिक हल्दी में पाया जाता है तो बहुत ही अच्छा रहता है। टेस्ट के अकॉर्डिंग यहाँ पर हम चीनी ऐड कर लिए हैं, पचहत्तर ग्राम जितना हम चीनी लिए हैं और चला लेना है। देखिए इसमें थिकनेस आने लगा है और ये लगभग अब हो ही चुका है। देखिए अब हम इस स्टेज में थोड़ा सा कट किया हुआ बादाम डालेंगे। आप अपने पसंद के अनुसार भी कोई भी ड्राई फ्रूट इसमें ऐड कर सकते हैं। देखिए चला लेना है। देखिए कलर बहुत ही मस्त आया है। अगर मेरे चैनल पे नए हैं फ्रेंड्स तो please please like share and subscribe कर दीजिएगा और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि जो भी आ, मैं वीडियो अपलोड करूं आप लोग के पास नोटिफिकेशन जल्द से जल्द आ जाए और फैमिली फ्रेंड्स में वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। देखिए बहुत ही अच्छा से इसमें बबल्स वगैरह आ रहे हैं और ये लगभग अब हो चुका है। देखिए अब हम इसे क्या करेंगे, चला लेंगे। नहीं तो ज़्यादा हमें ठीक करना है, नहीं तो ज़्यादा हमें पतला इसे रखना है। बिल्कुल रबड़ीदार बनना है, बनेगा। देखिए इस तरीके से अलग-अलग साबूदाना और मखाना दोनों दिख रहा है, बहुत ही। देखिए अब ये हो चुका है। अब हम गैस को फ्लेम बंद कर लेंगे और देखिए दो मिनट हो गया गैस को बंद किए। अब इस स्टेज पे हम यहाँ पे किशमिश ऐड करेंगे और इसका टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है। जब किशमिश ऐड करके इसमें बनाएंगे ना तो खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। अब हम एक सर्विंग बाउल में इसे हम सर्व कर रहे हैं। तो देखिए इस तरीके से हम निकाल लिए हैं। देखिए अब हम यहाँ पे क्या करेंगे कि कुछ ड्राई फ्रूट के कतरन से इसे गार्निश कर लेंगे। देखिए यहाँ पे बादाम है और थोड़ा सा इसमें किशमिश भी हम ऐड कर देंगे। कोई भी ड्राई फ्रूट्स यहाँ पे गार्निश कर सकते हैं। देखिए देखने में बहुत ही मस्त लग रहा है। देखिए मैं पास से दिखा रही हूँ, बहुत ही कलर मस्त आया है। देखिए फ्रेंड्स, तो मेरे बताए गए अनुसार से एक बार ज़रूर बनाइएगा और कमेंट करके बताइएगा और मेरा वीडियो कैसा लगा। मिलते हैं फ्रेंड्स अगले वीडियो में। Thanks for watching, take care, bye bye.